हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों आज हम लोग सीखने जा रहे हैं Non verbal to verbal. तो वर्बल का मतलब होता है पैसेज। नॉन वर्बल में ट्री डायग्राम हो सकता है, पाई चार्ट हो सकता है, टेबल के फॉर्म में flow chart, chronological order form में फूड चेन हो सकता है, पिरामिड फॉर्म में हो सकता है, एक्सेट्रा। मैंने बताया था लास्ट लेक्चर में भी। तो पाई चार्ट को लेके मैंने Non verbal to verbal में एक एग्जाम्पल बताया है, तो उसी को हम लोग थोड़ा सा रिफ़र करते हैं समझने के लिए किस तरीके से लिखेंगे। बट बोर्ड एग्जाम में आए तो आप लोग कोशिश करें कि non verbal to non verbal को ही लिखें, वर्बल टू नॉन वर्बल को ही लिखें, because it is it can give provide you full marks. क्योंकि वर्बल टू नॉन वर्बल में लिखेंगे तो आ, आप लोगों को सिर्फ डायग्राम बनाना रहेगा, इन्फॉर्मेशन फिल करनी रहेगी, हो जाएगा। बट वहीं Non verbal to verbal में लिखेंगे तो लिखने में सेंटेंसेस फ्रेमिंग में गड़बड़ी होगी, ग्रामर टाइप क्वेश्चन में गड़बड़ी होगी, so it could be resulted in the reduced marks. तो आप लोग वर्बल टू नॉन वर्बल ही ज़्यादा कोशिश करके लिखें, बट अगर समझ में नहीं आ रहा है, डाउट है, तो उस टाइम पे आप लोग ये यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसको हम लोग। Following pie chart shows the mode of transport used by children for coming to school. On the basis of the given pie chart write a brief summary of your interpretation. मतलब हम लोगों को यहाँ पे एक पाई चार्ट दिया गया है, दिख तो रहा है यहाँ पे। तो इस पे इसको देख के हम लोगों को इसको नॉन वर्बल में कन्वर्ट, वर्बल में कन्वर्ट करना है। और ये क्या दिया गया है कि बच्चे जो हैं बारह से सोलह साल के बीच के उम्र के बच्चे, ये ज़्यादातर कौन सी चीज़ का इस्तेमाल करके स्कूल आते हैं। तो स्कूल बस से आते हैं पचास परसेंट बच्चे, ठीक है, जो मैं बोल रहा हूँ उसी को अभी इंग्लिश में लिखेंगे। एट परसेंट बच्चे आते हैं साइकिलिंग करके, सत्रह परसेंट बच्चे आते हैं वॉकिंग करके, चार परसेंट बच्चे आते हैं पर्सनल मोटराइज्ड व्हीकल, मतलब खुद की गाड़ियों से आते हैं। और पेरेंट्स पिक एंड ड्रॉप, इक्कीस परसेंट बच्चे ऐसे हैं जिनको पेरेंट्स पिक करते हैं और ड्रॉप करते हैं, मीन्स वो भी व्हीकल्स, व्हीकल्स का यूज़ कर सकते हैं, प्राइवेट व्हीकल्स का यूज़ करते हैं। मतलब चार परसेंट लोग ऐसे हैं जो खुद की गाड़ियों का यूज़ करते हैं, विच इज़ वेरी रॉन्ग, क्योंकि अभी आपके पास लाइसेंस तो होगा नहीं, बारह से सोलह साल के बीच में हो, तो ये चीज़ अच्छी नहीं है कि आप यूज़ करो। ट्वेंटी वन परसेंट भी ठीक ठाक हैं, फिफ्टी परसेंट बच्चे भी, और सबसे अच्छे हैं सत्रह परसेंट वाले बच्चे जो वॉकिंग करते हैं, उनका बॉडी भी एकदम फिट रहता होगा। तो ये सब चीज़ें भी आप लोग इंक्लूड कर सकते हैं। ये चीज़ हम लोग दो पैराग्राफ से ज़्यादा में नहीं लिख सकते हैं। दो पैरा में भी बहुत ही कम बार हम लोग लिखते हैं, जब बहुत बड़ा दे दे तो। Either we should write it in one paragraph, verbal to non verbal. अब नॉन वर्बल टू वर्बल है हम लोगों का। तो the given pie chart highlights the mode of transport used by the children coming to school. सबसे पहले इंट्रो क्या बताया गया है, वो इंट्रो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पर आप लोगों को मिलेगा वन मार्क्स, ठीक है।
तो 1 marks will be here. It is observed that maximum of children, that is 50% of the children comes to school by bus. पहला पॉइंट हो गया, 50% बच्चे स्कूल से आते हैं, स्कूल आते हैं बस से। 21% of the children are picked and dropped by their parents. हो गया। अब आप लोग इसमें कैसे वर्ड्स का, लिंकिंग वर्ड्स का यूज़ करेंगे, जैसे वेयर एज, हाउ एवर और कॉमा लगा सकते हैं आप लोग, हम्म, देन यूज़ कर सकते हैं आप लोग। अ, तो इस तरीके से लिंकिंग वर्ड यूज़ करें जो एक सेंटेंस को दूसरे सेंटेंस से लिंक कर दे। जैसे यहाँ पे वेयर एज लिंक कर रहा है, जैसे 21% तो आते हैं बच्चे, बट वेयर एज 17% भी आते हैं, हाउ एवर 4%, ऐसा आप लोग थोड़ा सा कर सकते हैं। 17% बच्चे स्कूल आते हैं चल के। The percentage of children coming by cycling is very less, ऐसा लिख के थोड़ा सा सेंटेंस को बढ़ा सकते हैं। Only 8% children prefer the option of cycling and only 4% of the children use personal motorized vehicles to come to school. So as we have seen that mostly student use school bus to travel, which is a very good mode of transport. ऐसा लास्ट में अपना इंटरप्रिटेशन भी दे देने का कि क्या आप, आप लोग क्या सोचते हो। और they also save fuel by this way, मतलब कि वो बस से ट्रैवल करते हैं और फ्यूल भी बचाते हैं और अच्छा मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट भी है और जल्दी भी पहुंच जाते हैं। बट वहीं जो 21% बच्चे पिक एंड ड्रॉप होते हैं पेरेंट्स से, बड़ी-बड़ी गाड़ियों से, आ, वो ज़्यादा फ्यूल भी नहीं बचा रहे हैं, पॉल्यूशन भी फैला रहे हैं। तो ये सभी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, बट ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग जो इसमें इंफॉर्मेशन दी है एक, आ, वो लिखें। इस पर 3 मार्क्स रहते हैं, एक मार्क्स रहेगा इंट्रो पे and 1 marks will be on ending. आपने कॉन्क्लूज़न क्या दिया, जैसे यहाँ पे कॉन्क्लूज़न मैंने दिया so as we have seen, ठीक है। और टाइटल भी आप लोग यहाँ पे दे सकते हैं, इसमें तो कोई टाइटल मुझे दिख नहीं रहा था, that's why I have not given, but title अगर लगे कि ज़रूरत है तो आप लोग टाइटल दे सकते हो। जैसे इसमें क्या टाइटल हम लोग दे सकते हैं, अ, mode of transport used by students, बस इतना आप लोग लिख सकते हैं। Mode of transport used by students, छोटा सा टाइटल नहीं है ये, बट फिर भी ठीक ठाक है। तो ऐसा टाइटल आप लोग यहाँ पे दे सकते हैं, मैं भूल गया था देना। तो टाइटल पे भी आप लोगों को हाफ या एक मार्क्स रहता है, तो इसको अच्छे से लिखे आप लोग, और ज़्यादा हो सके तो वर्बल टू नॉन वर्बल ही लिखे, बिकॉज वो आप लोगों को 5 मार्क्स प्रोवाइड करेगा और प्रूफ के साथ कह सकता हूँ क्योंकि मुझे भी मिला है। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे तो हम लोग story writing, narrate and experience सीखेंगे।